राजस्तान से इस वक्त की सबसे बड़ी खबर निकल कर सामने आ रही है कि राजस्तान में विरांगनाओं के पुलिस ने तड़के करीब तीन बजे दर्ना इस्तल से उठा कर उनके गर पर छोड़ दिया है वीडियो में आगे बढ़ने से पेले वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा वे कई दिनों से सचिन पाइलेट के आवास के बाहर जेपुर में दनना दे रही थी पेले पुलिस दुआरा इरासत में लेनी की बात कही जा रही थी लेकिन तीनों मैलाओं को उनके गर पर छोड़ा गया है बिजेपी सांसत भी निवास पर मौझूद है बताया जा रहा है कि कुछ देर बार किरोडी लाल महिंद्रा सेस्थाने पहुंचेंगे पुलिस ने विरांगनाओं के साथ दन्ने पर बेठे लोगों को जेल में डाल दिया है एसेपी अनिल सर्मा ने कहा परदसन कारियों को कई बार समझाया था लेकिन वे नहीं मान रही थी नो लोगों को गिरिपतार किया गया है इनका मेडिकल करवाकर कारेपाली का मजिस्ट्रेट के सामने पेस करेंगे बता दे विरांगनाई अपने देवरों को नौकरी देने की मांग कर रही है जबकि सरकार का केना है कि सईथ के बच्चे और बच्ची को ही अनुकमपा पर नौकरी दी जा सकती है सचीन पाइलेट के बंगले के बाहर धरने पर बेटी विरांगनाओं की दो बड़ी मांगों को अनुचित ठेराते हुए CM असो गेलोत ने इसे मानने से साफ इनकार कर दिया था CM गेलोत ने ट्वीट कर विरांगना के देवर को सरकारी नौकरी देने और सहीद एमराज की तीस्तरी मूर्टी लगाने की मांग को अनुचित बताया है गेलोत ने विजेपी नेताओं पर सहीद विरांगनाओं का राजनेतिक इस्तमाल करने का आरोप लगया है मुख्य मंत्री ने ट्वीट किया सहीदों के बच्चों का हक मार कर किसी अन्य रिष्टेदार को नौकरी देना कैसे उचित थेराया जा सकता है जब सइद के बचे बालिंग होंगे तो उन बच्चों का क्या होगा उनका हक मालना उचीत है क्या भाजपा के गुछनेता अपनी राजनेतिक रोटियां सेखने के लिए सईदों की विरांगनाओं का इस्तमाल कर उनका आनादर कर रहे हैं ये कभी भी राजस्तान की प्रम्रा नहीं रही है मैं इसके निंदा करता हूँ दोस्तों वीडियो को शेर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद